अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैर से होंगे, मज़े में होंगे। nosheen multani चैनल पे वेलकम हो गया। मामा पापा की परियो, कैसी हो? ठीक हो? क्या कर रही हो? समझ आई? अच्छा जी, वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले लाइक कर दें क्योंकि होता है फ्री में, तो कर दो ना, आपको क्या हो जाता है मामा पापा की परियो। अच्छा, कहते हैं अपने अपने वो नहीं होते जो अपनी गलतियों, आपकी गलतियों और इज्जतों का तमाशा बनाएं, बल्कि अपने वो होते हैं जो आपकी गलतियों पर प्यार, मान, भरोसे, एहतराम और अदब का पर्दा डाल दें। समझ आई? नहीं आई, आ जानी चाहिए। बेहतर वो सातवें आसमां पर रहने वाला रब हम ज़मीन पर बसने वालों का दर्द हमारे साथ जीने वाले इंसानों से बेहतर जानता है। बेशक। अच्छा जी, कहते हैं शेख सादी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, तुम अपनी हज़ार गलतियों के बावजूद अपने आप से मोहब्बत करते हो, लेकिन दूसरों की एक गलती की वजह से उनसे नफरत क्यों करने लग जाते हो? या तो खुद गलतियां करना छोड़ दो, हुँ? या दूसरों को माफ़ करना सीख लो। या तो खुद ना वो गलतियां किया करें, खुद भी वही गलतियां करते हैं, लेकिन गुनहगार इन लोगों को वो लोग लगते हैं जिनसे ये नफरत करते हैं। तो नफरत क्यों कर रहे होते हैं कि भाई ये फलां बंदा ये गल, गलत करता है, तो जब वो गलत करता है तो आप भी गलत ना किया करें। तो भाई यहाँ पे गोल घन चक्कर चल रहा है जो हमें नजर आता है। तो खैर, या तो गलतियां खुद ना करें, अगर खुद गलतियां करते हैं तो दूसरों को माफ़ कर दें, छोड़ दें, जीने दें, जियो और जीने दो। अच्छा जी, यहाँ पे Fatima का रिएक्शन आया था, मैंने उस पर रिएक्शन नहीं बनाया था, रिव्यू नहीं दिया था। और उसके बाद जो है साजिद साहब और कौसर साहिबा, उस पर भी बात करेंगे। Do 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 और बीना आप <laughs> बीना कोई मेरे पे बात कर रहा है, कोई मेरे मेकअप पे बात करता है, कोई मेरे कहता है माँ बेटे की लड़ाई हुई थी, तो अगर हुई हुई थी तो फिर क्या हुआ है, हुई हुई थी तो फिर बेटा है मेरा, माँ बेटे की कोई लड़ाई नहीं होती, बिल्कुल कोई लड़ाई नहीं होती। माँ सदके थी वे कुर्बान थी वे बीना अहमद मेरा पुत्र सदके थी वा थी वा। तो <laughs> अच्छा, हुआ क्या है कि अब जो है मुझे एक कमेंट आया हुआ था सिस्टर का, कहती है दीदी हमेशा आप लोगों को अपने पीछे लगाए लगा लेता है, इस वक्त उस टॉपिक को लाने की कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन आप लेकिन आप लोग सितारा के गुण गा रहे थे, सिर्फ सितारा सितारा कर रहे थे, तो इसलिए जो है उससे बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने इसलिए इस टॉपिक पे मैदान में कूद पड़ा और छोड़ दिया। फिर आप लोग भी उस पर बात करने लग गए। देखिए, बात तो हम करते ही करते हैं, सितारा के ब्लॉग पे रिव्यू रिएक्शन देते हैं, उसके बाद जो जो चल रहा होता है यूट्यूब पे उस पर बात करते हैं। यहाँ पे आप भी बाजी थोड़ी सी गलत हैं, उसने हमें नहीं पीछे लगाया, उसने अपनी बीवियों को और अपनी फैमिली को टॉपिक दे के गया, लेकिन छेड़ दो बहनों को गया, दो बहनों को छेड़ गया, दो बीवियों, अपनी बीवियों के पीछे <laughs> ताकि उसकी बाजी, बहन, अम्मा और बीवियां उनकी भी धुलाई होती रहे। <laughs> उसने कहा इनकी धुलाई होती रहे, मैं तो जा रहा हूँ, मैं तो चला परदेस रे। <laughs> और आगे डाल गया बीवियों को। इसने जो आयशा को छेड़ा एक्स वाइफ करके और कहता है कि तुमने अपने भाई को घर खराब किया, फिर आगे फिर उसने क्या जवाब दिया, उन्होंने भी तो यही दिया ना जमा और उसने कि अच्छा हमने चलो अपने भाई का घर खराब किया, भाई की शादी आप कहते हो कि करवाई है, लेकिन जो तेरी माँ ने जो तेरी शादी करवाई है, मैं सुआ जोड़ा पाया तेरी फरमाइश ते, तो लाल जोड़ा पा के लाल सुर्खी खिंच के ला के जो तुम्हारी शादी करवाने के लिए गई थी, तो वो क्या था, उसने फिर बेटे का घर खराब किया। तो यहाँ पे बात यह है कि इन्होंने अपनी फैमिली को जो है रगड़ा लगवा गया है, और वैसे इसका तुक नहीं बनता था। अच्छा, बहुत सारे लोग कहते हैं ये डूडू से जो वीडियो बनवाई है ये बड़ी ने बनवाई है, रिएक्शन उसी ने दिलवाया है कि भाई इस टॉपिक को छेड़ा जाए। अच्छा, यहाँ पे और भी कुछ लोग कह रहे हैं कि ये जो सितारा है, सितारा जो है इस टॉपिक पे बात करवा रही है। चल झूठी घुन्नी, जो मैदान पे खड़े हैं वो नजर नहीं आते आपको? ये नहीं पता कि उन लोगों की सितारा के लिए क्या वॉइसेस निकली हुई हैं या वो लोग कितने सगे हैं। ठीक है जी, वो लोग कितने सगे हैं सितारा के, डीडी वगैरह की बात कर रही हूँ कि वो कितना सगा है उसका, कोई अप्रिशिएट तो किया नहीं है खाला अपनी को, उसकी कोई भी खुशी आती है साफ पता चलता है, ये इसको फेस इसके पे साफ झलकता है, कोई अप्रिसिएशन नहीं की, कोई कुछ नहीं किया। शादी भी जब हो रही थी तो इसने अपना शादा खड़का दिया, तो उसके बाद जो है शादा ही था, अड्डा वड्डा शादा है। तो खैर उस बेचारी ने फिर अपना भुखी शुखी रह के वजन घटाया, तो हुण कुछ बेहतर हुई है। तो उसके बाद जो है क्या कहते हैं, ऐसे ही करता है ये, कभी अप्रिशिएट नहीं करता, लेकिन जब टॉपिक ना हो तो फिर ज़रूर आ जाता है, टोंट शोंट ज़रूर मारता है, बातें भी करता है। तो खैर ये वड्डी जो है ना, वड्डी इनके साथ मिली हुई है, या फिर और भी इनके अपने भी तो है ना, सिस्टर साहिबा भी तो है ना। तो ये लोग खुद ही बातें क्रिएट करते हैं, खुद ही बातें करते हैं। और इसमें सितारा का क्या लेना देना, सितारा अपने काम से काम रखती है, निकालना हो तो इनके और पोल पट्टे नहीं खोल सकते, यही वाले खोलेंगे। तो खैर ये लोग खुद ही कर रहे हैं, जिसने किया वो आप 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 लोगों के सामने भी आ गया कि ये कौन है जो इस टॉपिक पे बात करवाना चाह रहा था। तो भाई ये फेक न्यूज़ लग रही है मुझे तो फ़िलहाल, वो इसलिए फेक न्यूज़ लग रही है क्योंकि पिछली बार भी जो है ये बोला गया तो थोड़ा सा दिल में आता था मैं भी कर लिया, छुपा रहा है। फिर बाद में जब देखा उसकी तो अपनी बीवी के बच्चा होने वाला है, तो इनका तो इनके घर तो नया नन्ना मेहमान आने वाला है, तो भाई वो तो सारा फिर उन्होंने बताया दिखाया कि भाई हम तो मज़े से अपने घर में बैठे हैं, हमारे घर खुशी आने वाली है, लाइफ लाइन जो है वो प्रेग्नेंट है। तो फिर उस बात को उसने मतलब रद्द कर दिया कि भाई ये झूठ बोला जा रहा है मेरे पे, लेके आना तो फिर प्रूफ लेके आओ। उसके बाद अब जो है दोबारा से ये वीडियो बनाई गई है और कहा गया है कि कल निकाह था और आयशा खुद गई हुई थी। तो मुझे तो कहते थे पचास साल की उम्र की औरत से शादी की है, किसने बोला था, किसने बोला था ये अल्फाज, किसने बोले थे? पब्लिक पब्लिक ने बोले थे, ना कि आयशा ने या ना कि उसने बोले थे नजमा वगैरह ने, बल्कि आपने अपनी पहली जो बीवी है आपकी Fatima, उसको भी आपने जो है रगड़े दिलवाए अपने ही मामे से, अपने मामे से कहा कि ये उम्र रसीदा औरत है, ज़्यादा उम्र की औरत है, इसका भी पहले निकाह हुआ था, फिर ये हुआ था, फिर मेरे साथ फिट हुई, फिर मेरे साथ शादी की। आप खुद पहले फैसला कर लो आयशा ख़राब है या सही है, ये पहले खुद फैसला करो। क्योंकि तुम अपने मामे से जब वीडियो इसने बनवाई थी तो कहलवाया था कि Fatima सही नहीं थी, Fatima मतलब Fatima ने आयशा का घर ख़राब किया, और ये डीडी ने खुद भी वीडियो बनाई थी Fatima के ऊपर कि Fatima ने आयशा का घर ख़राब किया, तुमने किसी का घर ख़राब किया था, तुम तुम्हारा भी घर ख़राब हुआ। फिर जब ये आयशा को रिएक्शन देता है तो फिर उसे कहता है तुम तो घर से भाग गई थी बच्चा छोड़ के। तो पहले तुम खुद क्लियर करो, तुम्हारा अपना दिमागी तवाज़ुन जो है ना इसका खुद का हिला हुआ है। अभी उम्र पे जाते हुए अच्छे अच्छे नज़रिए से लोग जा रहे होते हैं ना, अच्छे काम के लिए जा रहे होते हैं ना, तो अपना उम्रे पे जाते जाते फिर ये ठुसकी छोड़ गया, फिर ये ठुसका छोड़ गया अच्छा खासा, ये बहुत बड़ा ब्लेम लगा के गया और फिर ट्रोल करके गया, उन लोगों को जो है पीछे लगवा के गया और उनको पोक करके गया, ठीक है ना। उल्टा बददुआएं और आहें लेके गए हो तुम लोगों की कि वो एक औरत कह रही है मुझे एक्स एक्स करके ना बुलाओ, मैं तेरे केड़े होना एक्स रह गई, छड़ परे दफा दूर, तू अपनी शादी कर करके निभा रहा है, मैं अपनी शादी करके निभा रही हूँ, मत बोल मेरे पे, मत बोल। फिर वही एक्स वाइफ जो है वो गई थी, जो है उसके भाई की शादी हुई थी, अरे हुई थी तो फिर क्या हुआ है, मतलब ये तो आप लोगों में मामूली सी बात है, तलाक़ें लेना, दूसरी शादी करना।
अफेयर चलाना, सब लोग आप लोगों ने खुद आके यहाँ पे बताए हैं। गिनाने बैठ जाओ ना तो फिर बहुत लंबा हो जाना है काम, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोगों की अपनी फैमिली ने, जित मैं कहती थी कि जितना आप लोगों ने अपने आप को एक्सपोज खुद अपनी ज़बान से किया है ना, इसलिए पब्लिक आप लोगों से नफरत करना शुरू हो गई थी, इसीलिए कि आप लोगों ने अपने बड़ों को भी नहीं छोड़ा और छोटों को भी नहीं छोड़ा और ख़ुद को भी नहीं छोड़ा, खुद अपने दुश्मन आप लोग खुद हैं। तो अभी जाते हुए ठुसकी जो ये छोड़ के गया है तो वो सीधा वार उन्होंने भी फिर सीधा दोनों बहनों ने बैठ के इनकी दोनों बीवियों को बोला है कि भाई वो तो तलाक याफ्तों से तुमने शादियां की हैं। मेरी बहन जो कहती है मेरी बहन तो कंवारी थी जब तेरे से शादी करके आई है, तू जो ठप्पे लगा रहा है एक्स एक्स करके, तो तुम लोगों की कौन सी एक्स नहीं है, वो भी तो सबकी एक्स ही हैं। तो मतलब इस तरह से नाना का भी उन्होंने बताया, बीना का बताया, Fatima का बताया, वो छमिया का बताया कि ये सारी तलाक याफ्ता औरतें, इन्होंने भी दो दो शादियां की हुई हैं, तो उन्होंने भी फिर रगड़े लगाए। तो बात यह है कि ये अपने दुश्मन आप हैं, ये अपने या तो टॉपिक दे के गया ਜਾਂਦਿਆਂ ਜਾਂਦਿਆਂ कि तुसी आपस में निपटो, मैं गया। होता है ना वो हमारे यहाँ खक्खर कहते हैं, खक्खर, वो जो पीले डेंगू नहीं होते, वो पीले वाले जो होते हैं, वो, वो काट लेना मुंह सूज जाता है उससे। एक तो होती है शहद की मक्खियाँ, एक दूसरे वाला जो होता है, यार क्या कहते हैं उसको, मैं भूल गई क्या कहते हैं, चलो हमारे यहाँ तो यही कहते हैं पूंड, पूंड, ठीक है जी। वो पूंड जो होता है ना, ऐसे ऐसे लगता है कि इसने वट्टा मारा, खुद भाग गया, जो आसपास के खड़े थे उनके मुंह सुझा दिए इसने। तो डीडी ने वो वाला काम किया, पत्थर मार के खुद जहाज पे बैठ के निकल गया, पीछे आपस में लूर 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 औरतें बोलती रही। अभी तो छमिया का रिएक्शन नहीं आया, पता नहीं वो क्या बोलेगी। ए देखे मेरी बात सुनो, ऐसे कहते हैं, आगे तकिया दे के बैठू ना, तकिए मैं मोटी ना लगूं। देखे मेरे देखिए ऐसी बात नहीं है, दरअसल बात ये है कि मेरे पास कपड़े नहीं है, मेरे पास खर्चा नहीं है, मुझे कुछ नहीं देके गया। देखिए मुझे सच्चा प्यार नहीं मिला, मेरी दो रोटियां गिनवाते हैं, मेरी बहन भी मुझे टोंट मारती है, यकीन माने मैं अकेली जान, हज़ारों वबाल मेरी ज़िंदगी में है, मैं मासूम मासूमियत से भरपूर, सारी दुनिया मेरे पास पीछे पड़ी। आपको तो पता मैं रिएक्शन नहीं देती, मैंने कुछ भी नहीं बोला अभी तो, मैंने कुछ भी नहीं बोला। अगली वीडियो में नाज़रीन कंटेंट बना के फिर डालूंगी। अभी तीन बातें रहती हैं, दो बातें मैंने आप लोगों को बता दी हैं, अभी तीन फिर भी रहती हैं।
अभी आपको पता मैंने कुछ भी नहीं बोला, मैं सबके साथ रिश्ते निभाना जानती हूँ, ऐसा नहीं है। डाइटिंग पे हूँ, नहीं खा रही कुछ, वेट कम कर रही हूँ, बहुत परेशान रहती हूँ, बहुत खारिश रहती है। बहुत खारिश रहती है। नहीं कि मैंने बहुत बहुत ज़्यादा खारिश रहती है। मैंने बहुत कोशिश की है कि मैं अपनी खारिश जो है <laughs> सही कराऊँ। बहुत निशान देखे जी, मेरी शर्ट फट जाती है, इधर से भी फट जाती है, कंधा भी फट जाता है। बटन एक दिन टूटे हुए थे, यकीन माने मेरे बटन टूट गए, बटन भी मेरे टूट जाते हैं। समझ नहीं आती ये कौन सा जिन, काला जिन मेरे पीछे पड़ गया। एक है असल में तो सच्चा प्यार Fatima ले रही है, मुझे तो अचार ही मिला है, प्यार नहीं मिला। क्या है यार, फिक्की कॉमेडी लग रही है मुझे। चल खैर <clears throat> मज़ा नहीं आ रहा। तो बात यह है कि वो भी बैठ जाएगी। देखे जब मुझे खबरदार एक्स बोला तो मैं किसी की एक्स नहीं हूँ। <laughs> मेरा मेकअप मेरी सास चोरी ना करके ले जाए, समझ नहीं आ रहा। बीना आपा एक बात पूछनी थी, हाँ सुन रही है मुझे, आपको कह रही ये Fatima क्या कहनी है यार, हाय सैमा, सैमा बड़ी कोठी टपड़ी, वो क्या कह रही थी आपके बारे में? मेरी बहन की सास मेकअप की दुकान इस तरह से कुछ करके बोल रही थी। आयो और रब्बा तौबा तौबा बाजी, आपको क्यों इस तरह से पोक करती है? अब वर्ता को पकड़ के बैठ गई हैं, हैं खबरदार ऐसे ना बोला करो, देखेंगे ऐसे ना बोला करें मेरे बारे में, ऐसे कोई भी ना बोले। और आपा बीना कहती हैं कुछ लोग आ जाते हैं ऐसे बातें करने के लिए, समझ आई ना, ऐसे आते हैं ऐसे बात करके ऐसे निकल लेते हैं, ऐसे करके ऐसे निकल लेते हैं। तो नीचे आपको धो रहे थे कमेंट वाले, वो कह रहे थे कि आपका बेटा छुरली ना ना छोड़े तो कोई बोले ही ना आप लोगों को, तो आप भी थोड़ा सा बेटे को समझाएं। तो खैर यहाँ पे जो है कहती है वरदा जो है मेरे पे झूठ बोलती है, वरदा झूठ बोलती है, वरदा क्यों झूठ बोलती है? झूठ तो आपने बोला है अपने ब्लॉग में, आप हेरा फेरी नहीं करेंगी ना तो लोग भी आपको <clears throat> कोई नहीं बोलेगा। आपने कहा था बीना आपा, आपको कह रही हूँ, आपने कहा था अमीन के साथ जब बैठी थी, आपने कहा था कि मैं नैना के बेटे के लिए जा रही हूँ। जब उसने कहा ना कि बेटे को अभी तो मिल के आई हूँ, कौन सा छोटा सा नुन्ना काका है कि आप रोने लग जाओगा, मम्मा तो मैं आपके बगैर नहीं जाऊंगा मामा। तो भाई उसने कहा कि भाई तू वापसी पे ले आना, पंद्रह दिन बाद तो तेरे बेटे ने वैसे ही आ जाना। तो कहती है नहीं नहीं मैं नैना के बेटे के लिए जा रही हूँ, वो बुला रही है। तो उसने कहा अच्छा चलो ठीक है, वैसे तो तू ना ही जा, मौसमी हालात को ही देख ले, गड्डी शड्डी वज बुज गई ना तो फिर आ, आ, वैसे ही हालात वैसे ही ख़राब है आपके, मज़ीद ना ना ख़राब हो जाए। पहले भी एक्सीडेंट की वजह से फेस सारा ख़राब हो गया था। खैर एहतियात किया करें बाजी, आप एहतियात किया करें, आयतल कुर्सी पढ़ा करें। अच्छा <clears throat> उसके बाद जो है फिर इसने कहा कि मैं तो नैना को मिलने के लिए जा रही हूँ। फिर जब ये दूसरे ही दिन वीडियो में नज़र आती है, अच्छा अपने थंबनेल पे लगाती है मुझे Fatima ने बुलाया है, ये याद रखिएगा, ये दो बातें हो गई, Fatima ने बुलाया थंबनेल पे लिखा, अचानक बुला लिया, अर्जेंट बुला लिया Fatima ने। फिर जब बेटे के साथ बैठी होती है तो कहती है कि मैंने सुना कि मेरे बेटे की तबीयत ख़राब है तो मैं सरप्राइज़ देने आ गई और मैं बेटे को मिलने के लिए आ गई। फिर उसी दौरान Fatima कहती है हाय अल्लाह मुझे तो बताया ही नहीं आपने, मैं तो खुद परेशान हो गई कि क्या हुआ, अचानक आप आ गई। <laughs> कहती सरप्राइज दिया था। बेटे को कहती है मैं तेरी तबीयत पूछने के लिए आई थी, सरप्राइज का सरप्राइज भी हो गया और तेरी तबीयत पूछने आई थी। अपने थंबनेल पे लगाती हैं कि मुझे अर्जेंट Fatima ने बुला लिया। उसके बाद husband को क्या कहती है मैं नाना के लिए जा रही हूँ। और मतलब इतनी सारी जब आप बातें करेंगे तो फिर लोग तो कहेंगे कि भाई मामला गड़बड़ है, कोई और कम आई है, एक कम नहीं आई है, और कम आई है। तो इस तरह से फिर लोग बातें करते हैं और फिर आगे छेड़ते भी हैं कि भाई ये जो है गलत लोगों को गाइड कर रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं। बाकी आप कहती हैं मेकअप करती हूँ तो करें यार आप, अभी तो मैं जवान हूँ तो करो करो मेकअप करो, लेकिन सुर्खी बुल जो है ना, जो शुर्ल वाले तड़केदार जो वो ऐसे लगता है एक जो है ना चमची पूरी आपने ना घी की या मक्खन की ऐसे लगाई है, तो वो थोड़ा ओवर लग रहा होता है। बाजी सही बता रही हूँ। बाकी आप मेकअप जब करती हैं ना, यकीन माने कौन सी एक्टर है, कोई एक्टर है उसकी शक्ल देती हैं आप, सोहनी लगती हो, सेक्सी सेक्सी लगती हो। बस वो सुर्खी जो शुरू वाली जो लगाती हो ना, जिससे बोलो मोटे मोटे हो जाए, अच्छे नहीं लग रहे थे बाजी। हाँ आओ थोड़ा जाओ सही कर, और बेस भी थोड़ी सी हल्की कर ले, बाकी फिट कम है ये। मैं आदिया इतना तो अमीन को ना सोहनी लगती उसे जितना मेरे को सोहनी लगती है। मेरी जान, मेरी जान दी टोटी <laughs> चुड़ गई कि लोग मेरे मेकअप पे बात कर। ये असल में मुझे लगता है सैमा को जवाब दे रही थी, लेकिन सही नहीं दिया, खुल के देना था, पता तो चले कि सैमा को ही बजा रही हैं आप, ठीक है ना। उसको बजा के आप जो है ना, आप, ऐसा लग रहा था कि आप पता नहीं रिएक्शन वालों को धो रही हैं या आप जो है सैमा को धो रही हैं। हालांकि सैमा ने आपको छोड़ा है कि ये <laughs> मेकअप चोरी ना कर ले, बड़ा घुमा के दिया था उसने रिएक्शन। खैर बीना बाजी कहती है कि बाकी रही माँ बेटे की बात, हम माँ बेटा हैं, माँ कभी बच्चों से नाराज़ नहीं होती, मैं मिलूंगी, आऊंगी जाऊंगी, बाकी माँ बच्चों के पास नहीं आएगी तो और किसके पास जाएगी। बिल्कुल बाजी, फिर निकाह नहीं ना ठोकना से अपना निकाह नहीं करना था, आपने <clears throat> बच्चों को टाइम देना था, बच्चों को पैम्परिंग करें, उनके बच्चों को देखभाल करें, दिल बहलाएं, और क्या। वहाँ दो लोग टकरे मारते रहते होंगे दीवारों में बह के उन किदे नाल गल करिए, जितनी बातें ख़त्म हो गई, या फिर खेतों में निकल गए, देखें जी वो गाय जा रही है, वो नहर है छोटी सी, इसमें पानी भी बगता है, <laughs> इसमें जो है मिर्चें भी चलती हैं, उसमें जो है गोभी बैंगन सारे चल रहे होते हैं। इस तरह से आप कर रही होती हैं। तो भाई नहीं करनी थी फिर शादी, जब बच्चों को आप, बच्चों का आपको एहसास है, मोहब्बत जागे, फिर ये अपना नहीं ना खड़काना था निकाह। अब खड़का दिया तो हम तो चाहते हैं बीना बाजी सदा सुहागन रहे, अपने घर में रहे, लेकिन नहीं, आपका हस्बैंड जो कि आपका मतलब वो है, उसको भी आप जो है मतलब सही से रिस्पॉन्स नहीं दे रही होती, अपनी मनमानी करेंगे ना तो ऐसा बंदा ना कहीं का नहीं रह जाता। बच्चे भी फिर नाराज़, तो फिर वो भी नाराज़, तो बीच में बंदा पिस जाता है। खैर बाकी आपकी औलाद है, आप नहीं मिलना है और किन्ने आके मिलना है, किसी सुगरा कुबरा ने तो नहीं आके मिलना ना, बीना नहीं जाना है मिलना है, तो बीना ही सर पे हाथ रखेगी बच्चों को। थोड़ी सी तालीम ना इनको थोड़ी सी दे दें, समझाएं इनको, बंदे दे पुत्र बनो तो आराम नाल जो है अपना घर बसाओ। हाय मैं बच्चा जम बैठी, हाय मेरा बच्चा मेरे पास नहीं रहता, हाय मेरा बच्चा रोटी नहीं खाता, हाय उसने मोशन कर दिया, हाय उसने उल्टी। अरे भाई सबके बच्चे करते हैं, अब वखरी माँ बनी है, हैं ते <laughs> जीना ही हराम कर रखा है। तो चूं चढ़ा के उसकी भी सुनी है Kausar की, उसका भी तो पहला बच्चा है ना, एक किस्म से पहला बच्चा पाल रही है, पहले तो हुआ बेचारी का, वो तो फौत हो गया। इसका क्या नाम है, Sumaira, मैंने सुना है अंगूर पाँच पाँच किलो खा जाती थी घुन्नी, कहते हैं किसी को सुलाई नहीं मारती थी Sumaira। जब बाप बाप के घर होती थी, इनका अब्बा पेटियां लेके आता था अंगूरों की, फ्रूटों की, सबकी, कल्ली बैठ के टीवी चला के खाई जाना खाई जाना, किसी को सुलाई नहीं मारती थी। ए तेरा मोटापा इस वजह से है Sumaira, Sumaira तेरे राज मुझे पता चल गए आज, ठीक है ना। अच्छा नहीं करती थी, किसी को सुला नहीं मारती थी कि तू भी खा ले दो चार अंगूर, अंगूर खट्टे हैं, दूसरों को अंगूर खट्टे लगा के खुद खा लेती थी घुन्नी। अच्छा बात यह है कि Sumaira की भी चूं चड़क हमने नहीं सुनी। जो लोग कहते थे कि Sumaira जो है अपना घर अकेले नहीं चला पाएगी बहन के अलावा, अब वो अपना घर चला रही है, रह रही है। उस, उसने तो चूं चड़क नहीं की कि हाय मेरे से नहीं संभाला जाता बच्चा, हाय मेरे से। यहाँ पे अम्मा इसकी एक पैर रखती है, ओ उधर रहीम यार खान है, केड़ा है, खानपुर है, जो भी है इनका शहर, वहां पे पहुंचती है, पीछे से फिर वो बुलाती है दाना, अम्मा रात बच्चा रोने लग गया था, रोना ही है और उसने गाने सुनाना है। तो बात यह है कि बीना आपा <clears throat> कहती हैं कि भाई मुझे मेरे बच्चे ज़्यादा पता है कि मैंने कैसे सुधारने। यहाँ पे मैं अभी साजिद की बात करूंगी। साजिद ने जनाब पार्सल का पूछा, Kausar वो कहती है क्या है? वो कहते Kausar parcel आया। उसने कहा एवं आवे से किसने कहा पार्सल आ गया, किसको दिया पार्सल, केड़ा पार्सल? वो कहता ओह याद आया, आपने रंग वैसे कौन सा पसंद किया था? उसने कहा मैंने तो दो रंग देखे थे उस टाइम तक, और उस टाइम तक रवील भी दो रंग हुए थे I think, या तीन। कहते मुझे ग्रीन वाला अच्छा लगा था। तो कहता अब सबके घर टीसीएस जाएंगे, बाबर के घर, हमारे घर, हर किसी के घर टीसीएस जाएगा और वहां से ही आपको पार्सल रिसीव होगा। तो खैर अच्छा रिस्पांस दे रही थी, हंसी मजाक कर रही थी और अपने सिलाई कपड़े वगैरह भी सिलाई कर रही थी। मोहम्मद इब्राहिम बड़ा क्यूट लग रहा था, प्यारा सा लग रहा था, अल्लाह जिंदगी दे। देख यार उस बच्चे को देखते ही कितना खुशी होती है, दिल खुश हो जाता है। मैं एक नाना है, उसका बच्चा भी बहुत क्यूट हुआ है, बहुत प्यारा लगता है जब हंसता है ना, मस्तियां कर रहा होता है, अच्छा लग रहा होता है। लेकिन नाना इरिटेट करती है उस बेचारे का, उस, उसका जीना हराम किया हुआ है अली का इसने, नैना ने, ठीक है ना। वो बच्चा सुलझा हुआ बच्चा लगता है, तमीज़दार बच्चा लगता है मुझे, लेकिन ये नैना खुद सही नहीं है, यही उसको छेड़ती रहती है, बेटा रो रो रो, मुझे घर का काम ना करना पड़े, कोई और <laughs> घर का काम करे। <laughs> बच्चे पैदा कर लिए, काम चोर पाल ले उसको, पाल ले, हर वेले अम्मा तेरी नहीं खड़ी रहेगी, अम्मा का घर बसने दे। लेकिन अम्मा कहती ताकू क्या है, मैं जिथा बोला आमा मन्या। बाकी वर्दा की बात कर रही थी तो वर्दा ने तुम्हारे ये बातें पकड़ी हैं व्लॉग से, तो फिर बोला कि भाई जब तू इन चीजों की वजह से नहीं आई तो फिर किस वजह से आई है, तेरी बातें नहीं मैच हो रही, तो तुझे लगता है सलमा नहीं भेजा है। तो खैर ये जो <clears throat> शादी वाली, जो सल्लू वाली बात है भाई, ये वड्डी ने निकलवाई है, मुझे भी पूरा शक उसी पे ही है। यकीन माने, यकीन माने, मैं कभी भी बढ़ चढ़ के बात नहीं करती। आखिर थोड़ा सा हिंट, थोड़ी सी बात मुझे भी पता चली होगी तो मैं भी बोल रही हूँ, मुझे वड्डी पे शक है। तो खैर इसके साथ ही अभी मुझे इजाज़त दें, मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, न्यू लोग जो है सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।